अब लोग साधारन चाय की जग काढ़ा या फिर तुलसी अद्रक की चाय भी ना पसंद कर रहे हैं। वहीं इम्म्यूनिटी बूस्टर की लॉई, अश्वगंधा, तुलसी, अद्रक, हल्दी से बने प्रोडक्ट्स की मांग विदेशों में भी खूब बढ़ गई है। चोटे देश जैसे साइपरस हो गया, बलगेरिया, मौल्दोवा, कैनेडा, यूएस, अपकोस ये मेजर कंट्रीज हैं, मौरिश्य, साइशल्स, होंग कॉंग, इन कंट्रीज से भी बहुत ही जादा इन प्रोडक्ट्चिन दिमांड आ रहे हैं। इन दिमांड का जहां तक आपका प्रशन है, इंडिया में ही दुगनी से तिगनी इसकी डिमांड हुई है। कोरोना का खत्रा कमजोर इम्म्यूनिटी वालों को ज्यादा है, इसलिए एतियात के तौर पर लोग इम्म्यूनिटी बढ़ाने में चुटे हैं। ऐसे में पुरानी जड़ी बुटी काफी कारकर है। अब आयुश मंत्राले भी तुलसी, नीम, गिलोई, अश्वगंधा को इम्म्यूनिटी पूस्टर बता चुका है। इसलिए लोग ऐलोपेथिक दवाओ की जग आयुरवेद को ज्यादा तरजीह दे रहे हैं। दिपालिनन्दा, दिल्ली